हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ भी होंगे। चलिए आज हम त्रिकोणमिति का थोड़ा सा एक टाइप लेके चलते हैं, जिसमें कि जैसे लंब कर्ण आधार जो निकालते हैं उसके सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है देख लीजिएगा। कि सबसे बेस्ट तरीका ये होता है कि ट्रिपल ए जब भी हम याद करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय के रूप में अगर ट्रिपल ए याद करते हैं तो क्या होता है कि ये होता है ए, इसको बी, इसको सी, ये कोण जो होता है हमेशा 90 डिग्री होता है। अगर त्रिकोणमिति से रिलेटिव कोई भी डील करते हैं सवाल तो हमेशा ये होता है क्या, ये हो गया बी 90 डिग्री हो गया। उसके बाद इसको हम क्या बोलते हैं आधार, और इसको हम क्या बोलते हैं लंब, और इसको क्या बोलते हैं कर्ण बोलते हैं। अब देखिए हमेशा लंब आधार कर्ण इसका एक ट्रिपल ए होता है, ट्रिपल ए जिसको बोलते हैं पाइथागोरस, ठीक है, पाइथागोरस। अब एक पाइथागोरस के रूप में क्या होता है कि अगर लंब को मान लेते हैं हम क्या पी, आधार को मान लेते हैं बी, और कर्ण को मान लेते हैं क्या हम एच मान लेते हैं। इस तरह से अगर सवाल को हम मानते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं कि यहाँ पे अगर एच बराबर अगर फार्मूला लिखते हैं तो ये बन जाता है क्या P square plus B square, एक ये रूप बन जाता है। अब देखिए इसके लिए हमेशा क्या करते हैं कि एच बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यानी कर्ण स्क्वायर बराबर हम कह सकते हैं लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। इसका एक हमेशा और बेस होता है इसमें जिसको कि हम लेके चलते हैं, इसको बोलते हैं क्या टू एक्स, इसको बोल देते हैं हमें क्या कि एक्स स्क्वायर माइनस वन। इसको सिर्फ मिटा के फिर से लिखते हैं, देख लीजिएगा। जैसे ये आधार हो गया, ये लंब हो गया, और ये क्या हो गया कर्ण हो गया। अब इसमें दूसरा एक और रूप होता है क्या कि जैसे ये बेस हम माने थे, ये माने थे ए, ये माने थे बी, और ये हो गया मेरा क्या सी, और ये 90 डिग्री। और ये नीचे का जो वैल्यू होता है उसको हमेशा आधार होता है, लेकिन आधार को हम क्या मान लेते हैं टू एक्स मान लेते हैं। और ये लंब को हम क्या मान लेते हैं एक्स स्क्वायर माइनस वन मान लेते हैं। और ये कर्ण को जो मानते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन मानते हैं। यही आपका जो है ट्रिपल ए हो गया। अब देखिए इस पर ट्रिपल ए हो गया तो यहाँ पे एक पॉइंट लिख देते हैं क्या कि x का जो कोई भी मान होता है वो वन से बड़ा होना चाहिए। x का कोई भी मान होगा ट्रिपल ए के लिए वो वन से बड़ा होना चाहिए, इसलिए x बराबर वन से बड़ी, वन से बड़ी कोई भी संख्या, वन से बड़ी कोई भी संख्या। आप याद रखेंगे कि x बराबर वन से बड़ी कोई भी संख्या होगा तो हमेशा ट्रिपल ए हम निकाल सकते हैं। जैसे मान लेते हैं क्या, n का मान हम दो लेके चलते हैं फिलहाल के लिए। अगर दो के लेके चलेंगे तो यहाँ मेरा क्या है, ये हो गया टू एक्स, उसके बाद हो गया एक्स स्क्वायर माइनस वन, उसके बाद हो गया एक्स स्क्वायर प्लस वन हो गया। अब x का मान हम टू लिए, x का मान जब टू लेके चलते हैं तो यहाँ पे अगर टू रखेंगे तो दो दूना कितना होगा, चार होगा। यहाँ पे दो रखेंगे तो दो दूना चार में से एक जगह तीन बचेगा। यहाँ दो रखेंगे तो दो दूना चार प्लस एक कितना हो जाएगा, पाँच होगा। यही आपका ट्रिपल ए हो गया। अगर कोई पूछ दिया जाए इसको कह सकते हैं हम क्या, लंब है, इसको कह सकते हैं आधार है, इसको कह सकते हैं कर्ण है। तो याद रखेंगे लंब और आधार हमेशा चेंज हो सकता है लेकिन कर्ण चेंज नहीं हो सकता है। तो x का मान अगर कुछ भी हम लेके चलेंगे तो हम उस संख्या को ट्रिपल ए पुट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम n का मान दो लेके चलें तो लंब के रूप में चार, आधार के रूप में तीन और कर्ण के रूप में पाँच मालूम कर लिए। इसी प्रकार हम दूसरा देखते हैं। दूसरा n बराबर हम क्या ले लेते हैं, तीन ले लेते हैं। चलिए n का मान अगर तीन लेंगे तो ये वैल्यू क्या होगा, ये क्या होगा और ये क्या होगा, यानी कि n का मान तीन लेंगे तो ये होगा टू एक्स, उसके बाद एक्स स्क्वायर माइनस वन, उसके बाद एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब इससे हम रूप ले लेते हैं क्या कि इसमें लंब आधार कर्ण कौन कौन सा होगा। तो तीन लेंगे, तीन दूना क्या होगा, छः होगा, ये होगा तीन तिया नौ, नौ में से एक चल गया आठ होगा, फिर तीन तिया नौ में एक जुड़ जाएगा कितना होगा, दस होगा। तो ये हो गया आपका ट्रिपल ए। यानी कोई भी संख्या का x का मान रख करके आप ट्रिपल ए आराम से निकाल सकते हैं। सिर्फ आपको याद क्या रखना पड़ेगा, ये याद रखना पड़ेगा। ये प्लस वाला चीज़ जो होता है ये आपका क्या होता है, कर्ण होता है। और ये दोनों में से कोई संख्या को लंब और आधार मान सकते हैं, क्योंकि थीटा के अनुसार लंब और आधार हम क्या करते हैं, मानते हैं। अगर जिसको थीटा इसको बोलेंगे तो ये लंब बन जाएगा, इसको थीटा बोलेंगे तो ये मेरा लंब बन जाएगा। इसलिए हम यहाँ पे देखते हैं कि टू एक्स और एक्स स्क्वायर माइनस वन जो है ये दोनों में से कोई भी संख्या लंब हो सकता है या तो आधार हो सकता है, लेकिन कर्ण जो है वो हमेशा कभी नहीं बदलेगा। इसलिए एक्स स्क्वायर माइनस वन को तत्कालिक हम मान लेते हैं लंब, या इसको मान लेते हैं आधार, तो इसको क्या मान लेते हैं, लंब। ये हमेशा दिमाग में रखेंगे तो किसी भी प्रकार का ट्रिपल ए आराम से बना सकते हैं। जैसे एन का वैल्यू हम बना दिए। अब देखिए अगला हम एक और लेते हैं, एन का मान चार लेके चलते हैं। अगर एन का मान हम चार लेके चलेंगे तो एन का मान चार क्या होगा, ये होगा टू एक्स, उसके बाद एक्स स्क्वायर माइनस वन, उसके बाद एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब एन का मान चार रखेंगे तो चार गुना दो कर देंगे तो चार दूना क्या बनेगा, आठ बनेगा। चार का स्क्वायर करेंगे, चार चौके सोलह में एक घट जाएगा, ये बन जाएगा कितना, पंद्रह। फिर चार का स्क्वायर करेंगे तो चार चौके सोलह प्लस एक क्या होगा, सत्रह हो जाएगा। एक ट्रिपल ए ये भी हो गया।
इसी प्रकार से हम कई ट्रिपल ए को ज्ञात कर सकते हैं। चलिए तीन चार ट्रिपल ए हम देते हैं अभी तत्कालिक पाइथागोरस के लिए, और आप लोग भी अपना अपना बना के देख सकते हैं। यानी एन का मान पाँच लेके चलते हैं, उसके बाद एन का मान छः लेके चलते हैं। अब देखिए एन का मान अगर पाँच लेके चलते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट में क्या बोले, टू एक्स होगा। फर्स्ट वाला वैल्यू जो मेरा होगा वो क्या कहलाएगा, टू एक्स होगा। दूसरा वैल्यू क्या कहलाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस वन कहलाएगा, और तीसरा वैल्यू जो है एक्स स्क्वायर प्लस वन होगा। अब एक्स, एक्स का मान अगर पाँच रखेंगे तो पाँच दूना दस होगा। एक्स का मान पाँच रखेंगे, बचे पच्चीस में से एक घट जाएगा, कितना बचेगा, चौबीस बचेगा। एक्स का मान पाँच रखेंगे तो पच्चीस पच्चीस प्लस एक करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, छब्बीस हो जाएगा। आप लोग चेक कर सकते हैं, सबका ट्रिपल एस आराम से निकल जाएगा। फिर यहाँ पे फर्स्ट वैल्यू में ले जाएंगे, एक्स का मान टू तो छः दूना कितना होगा, बारह। उसके बाद दूसरा पॉइंट में जाएंगे छः, छः का स्क्वायर करेंगे, छत्तीस में से एक घट जाएगा तो ये बन जाएगा पैंतीस। तीसरा हो जाएगा छः का स्क्वायर करेंगे, छत्तीस में एक जोड़ देंगे तो ये बन जाएगा सैंतीस। इस तरह से किसी भी प्रकार की संख्या का आप ट्रिपल एस आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए इससे संबंधित अब हम आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से सरल करें cos x minus root three sine x बटे क्या है, टू है। अब इसको हम सरल करेंगे तो सबसे पहले देखिए क्या करना है कि जैसे cos x बटे टू है, रूट थ्री साइन एक्स बटे टू है, इसका मतलब ये दो जो है दोनों के नीचे हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं क्या कि वन बटे टू कॉस एक्स और माइनस का चिन्ह देंगे तो ये होगा रूट थ्री बटे टू साइन एक्स। अब इसका एक फार्मूला बन जाता है मेरा क्या, वन बटे टू जो है ये कॉस साठ डिग्री का मान है, कॉस साठ डिग्री का मान वन बाई टू होता है, ये बन जाएगा मेरा क्या, फिर कॉस एक्स फिर minus root three by two जो है ये कितना डिग्री का मान होता है, तो साइन साठ का मान होता है, तो ये बन जाएगा मेरा कितना, साइन साठ डिग्री इंटू हो जाएगा क्या, तो साइन एक्स होगा। अब ये फार्मूला किसका बन गया, हमेशा याद रखेंगे, ये बन गया क्या, कॉस साठ डिग्री और plus x, cos A plus B का ये फार्मूला बन गया। कॉस ए प्लस बी बराबर सूत्र होता है cos A into cos B minus sine A into sine B. अब इसको हम पाई के रूप में अगर, या तो हम ये आंसर छोड़ सकते हैं या इसको पाई के रूप में अगर लेके चलेंगे तो ये बन जाएगा कितना, कॉस पाई बटे कॉस पाई बटे थ्री, कॉस पाई बटे थ्री और प्लस एक्स, कॉस पाई बटे थ्री प्लस एक्स, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। जिस ऑप्शन में आपका ये दिखेगा उस तरह से आप आंसर ले सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर हम आगे देखते हैं। इस क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या कर रहा है कि त्रिभुज एबीसी में बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर पाँच बटे बारह हो तो sine A plus sine B plus sine C का मान क्या होगा। साइन सी का सबसे पहले हम यहाँ कह सकते हैं कि टेन ए बराबर दिया है पाँच बटे बारह, तो टेन थीटा बराबर होता है क्या, लंब बटे आधार। तो ये ऊपर वाला हो गया लंब, नीचे वाला हो गया क्या, आधार। अब ये दोनों से हम एच निकालेंगे तो एच कितना निकलेगा, तेरह निकल जाएगा।
तेरह निकल जाएगा। तो अब यहाँ पे एक त्रिभुज के रूप में हम ले लेते हैं। सबसे पहले देखिएगा ये ए है, कहता है बी जो है वो समकोण है और ये सी है, ये आपका 90 डिग्री हो गया। तो टेन थीटा लंब बटे आधार, इसका मतलब ये पाँच होगा, ये बारह होगा, तो ये क्या होगा, तेरह होगा। अब यहाँ साइन ए, साइन बी और साइन सी का मान पूछ दिया है, तो sine A plus sine B plus sine C. तो साइन ए को लेंगे तो साइन ये लेने के लिए हमेशा थीटा ये हो जाएगा, साइन ए के लिए थीटा ये होगा तो लंब ये होगा, कर्ण ये होगा, तो ये बन जाएगा मेरा कितना, बारह बटे तेरह प्लस अगर इसको हमेशा मान लेंगे थीटा तो लंब ये हो जाएगा, ठीक है, और ये बन जाएगा। और कहता है साइन क्या है, बी है, तो साइन बी के लिए क्या है, नब्बे डिग्री, तो यहाँ साइन बी का मान हम लिख देंगे तो साइन बी का मान क्या होता है, नाइन्टी डिग्री का मान वन हो जाएगा। उसके बाद साइन सी का लेंगे तो ये पाँच बटे कितना हो जाएगा, पाँच बटे तेरह हो जाएगा। अब एलसीएम आपका बन गया क्या, नीचे का एलसीएम हो गया तेरह, ऊपर होगा बारह प्लस तेरह प्लस पाँच। अब ये बन जाएगा तेरह बारह पच्चीस, अब पच्चीस प्लस पाँच कितना हो गया, तीस बटे तेरह हो गया। अब इसी को पूर्णांक तोड़ के लिखेंगे तो ये हमेशा कितना बन जाएगा, देखिएगा कटने का कोई चांस नहीं है, तो ये हमेशा हो जाएगा तेरह दूना छब्बीस, ठीक है, नीचे हो जाएगा तेरह, तेरह दूना छब्बीस, छब्बीस चार तीस, यानी दो पूर्णांक चार बटे तेरह जिस ऑप्शन में होगा वो हम आंसर दे सकते हैं, दो पूर्णांक चार बटे तेरह, यही हो गया मेरा आंसर हो गया। अगला चौंतीस देखते हैं। क्वेश्चन चौंतीस क्या कहता है, sine theta plus cos theta बराबर रूट थ्री माइनस वन बटे टू रूट थ्री हो तो tan theta plus cot theta का मान क्या होगा। अब यहाँ पूछ दिया कि tan theta plus cot theta का मान क्या होगा, तो सबसे पहले देखिएगा यहाँ पे कि tan theta plus cot theta बराबर हम एक फार्मूला लिख सकते हैं कि वन बटे sine theta into cos theta, ये बन जाता है। हमेशा देखेंगे tan theta plus cot theta का मान निकालेंगे तो वन बटे sine theta into cos theta हो जाता है। अब ये कहाँ से आता है, अब ये आता है कि टेन का जो वैल्यू होता है क्या होता है, साइन थीटा बटे क्या होता है कॉस थीटा, और कॉट का जो वैल्यू होता है वो होता है कॉस थीटा, अब बटे क्या होता है साइन थीटा। अभी नीचे वाला हम एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा कॉस थीटा इंटू बन जाएगा कितना साइन थीटा, ये गुना हो जाएगा ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, अब प्लस बन जाएगा क्या कॉस स्क्वायर थीटा। तो अब इसका मान क्या बन गया, ऊपर में हो जाएगा वन तो नीचे हो जाएगा cos theta into sine theta. इसलिए कह सकते हैं tan theta plus cot theta का मान क्या ले सकते हैं, तो वन बटा sine theta into cos theta लेते हैं। तो इसका हम वैल्यू निकाल लेंगे तो मेरा क्या होगा आंसर बन जाएगा। चलिए देखिए यहाँ पे कहा दिया क्या, sine theta plus cos theta बराबर रूट थ्री माइनस वन बटा टू रूट क्या है टू है। अब इसको दोनों तरफ अगर हम वर्क कर देते हैं, दोनों तरफ वर्क करेंगे तो ये बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ भी बन जाएगा। तो इसको करेंगे sine square theta, sine square theta plus cos square theta plus two Sine theta into cos theta. अब बराबर इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन के स्क्वायर रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होगा, थ्री प्लस एक थ्री और प्लस एक हो जाएगा, यानी कि फोर अब माइनस टू रूट थ्री बन जाएगा, और नीचे बनेगा दो का स्क्वायर और गुना दो, तो ये बन जाएगा कितना, आठ बन जाएगा। अब यहाँ दो से हम कटा सकते हैं तो इसका मान क्या होगा, वन होगा, बच जाएगा मेरा ये, तो वन प्लस होगा two sine theta into cos theta, cos theta बराबर अगर टू कॉमन लेंगे तो टू माइनस रूट थ्री बटे फोर दिखेगा। ये टू से टू इसको कटा देंगे, आठ को नीचे एट हो जाएगा, टू से कटा देंगे तो नीचे फोर हो जाएगा, ये वन को उस पार लेके चल जाएंगे, ये बन जाएगा मेरा क्या, two sine theta into cos theta बराबर ये बन गया टू माइनस रूट थ्री बटे फोर, ये उस पार चल जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, अब माइनस वन हो गया तो sine sine theta into cos theta का मान हम निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे बन जाएगा क्या मेरा, sine theta into cos theta बराबर ये हो गया two minus root three minus four, अब बटे कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब इसमें से ये घटेगा तो माइनस क्या बचेगा, टू बचेगा। अब माइनस टू बचेगा तो यहाँ लिख देते हैं, इसके पीछे क्या है, टू है, तो ये बन जाएगा two sine theta into cos theta बराबर ये माइनस ये माइनस टू रूट थ्री, ये बन जाएगा आपका कितना, दो में से चार घट जाएगा माइनस टू, अब माइनस रूट थ्री, अब बटे कितना होगा, फोर हो जाएगा। अब ये टू से इसमें कटाएंगे तो ये वैल्यू कितना बन जाएगा, चार बन जाएगा। तो ये बन जाएगा मेरा कितना, sine theta into cos theta बराबर two minus two minus root three, अब बटे चार दूना आठ बन जाएगा। अब इसी को पलट देंगे तो ऊपर चल जाएगा, ये बन जाएगा कितना, वन बटे साइन थीटा के रूप में लेके जाएंगे तो हर के परे में हो जाएगा आठ बटे बन जाएगा, आठ बटे बन जाएगा मेरा कितना, ये कि minus two minus root three, अगर माइनस को मान ले लेंगे तो ये प्लस बन जाएगा इस तरह से, ये होगा plus two two plus root three, इसका हर का परिमेयकरण करेंगे तो ये बन जाएगा टू माइनस रूट थ्री बटे टू माइनस रूट थ्री बन जाएगा इस तरह से। तो आठ ऊपर बन गया मेरा कितना, इसको सीधा लिखेंगे तो रूट थ्री अब माइनस हम टू लिख सकते हैं, इस संख्या को रूट थ्री माइनस टू लिख सकते हैं क्योंकि इसके पीछे माइनस हो जाएगा। तो नीचे वाला वैल्यू जो होगा मेरा, नीचे वाला वैल्यू क्या बन जाएगा देखिएगा, तो दो का स्क्वायर करेंगे चार, और चार में से तीन जाएगा एक बन जाएगा, तो माइनस क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, तो इस कट जाएगा, क्या बच गया आठ, ये हो गया रूट थ्री माइनस टू। अब जिस ऑप्शन में रहेगा वो हम दे सकते हैं, आंसर नंबर क्या हो जाएगा, ए नंबर हो जाएगा, root three eight root three minus two का इसका वैल्यू बन जाएगा।